UAE Dubai में आके कौन सी कंपनी बनाई जाए, या freezone company freezone companies के अंदर business setup किया जाए या Mainland LLC Company बनाई जाए, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, किस तरह से सेटअप होता है, आज की वीडियो में बात करने जा रहे हैं। Don't forget to subscribe and like button. सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि UAE Dubai के क्या रूल्स हैं। अगर आपने कोई भी बिज़नेस करना है UAE Dubai के अंदर, आपके पास लाइसेंस प्लस visa होना चाहिए। अब फॉर एग्जांपल आप UAE Dubai के अंदर ऑलरेडी हैं, आप किसी एम्प्लॉयमेंट के अंदर काम कर रहे हैं, आपका visa लगा हुआ है, तो आप कंपनी ओपन कर सकते हैं। अगर आपके पास visa नहीं है तो आपको UAE Dubai के अंदर पहले विजिट वीज़े में आना पड़ेगा। यहाँ पे आके आपने लाइसेंस को प्रोसेस करना है। लाइसेंस प्रोसेस करने के बाद आपके के पास एक रेजिडेंट visa आ जाएगा। फॉर एग्जांपल आपके पास UAE Dubai का visa नहीं है तो सबसे पहले आपको UAE Dubai के अंदर विजिट वीज़े पे आना है। जब यहाँ पे आप आएंगे तो आपको ये देखना है कि आपका जो business setup करने जा रहे हैं उसका पर्पस क्या है। अगर तो उसका जो मेन पर्पस ये है कि आपने एक लिमिटेड एरिया में रह के काम करना है, ऑनलाइन काम करना है या फिज़िकल बिजनेस करना है, तो आपको जगह देखनी होती है, लोकेशन देखनी होती है, उस लिहाज से आपने कॉस्टिंग करनी है कि मैंने अबू धाबी में ऑफिस सेटअप करना है, business setup करना है, dubai में करना है, शारजा में करना है, अजमान में करना है, उम्मुल कुवैन में करना है, फुजैरा में करना है, जहाँ पे भी करना है। सेवन स्टेट्स हैं UAE के अंदर, आप कहीं पे भी business setup कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपके बिज़नेस की क्या रिक्वायरमेंट है और आप किस तरह के रिजल्ट्स लेना चाहते हैं। अब हम बात करते हैं जी कि there are two types of companies जहाँ पे आप अपना business setup कर सकते हैं। freezone कंपनीज़ हैं और Mainland हैं। इन दोनों में फ़र्क क्या है, पहले हम डिस्कस करेंगे Mainland कंपनीज़ को, जो एलएलसी भी कहलाती हैं। As per UAE law, UAE के अंदर अगर आपने Mainland LLC ओपन करनी है तो आपको लोकल स्पॉन्सर रिक्वायर्ड है, जो आपकी कंपनी का 51% शेयर होल्डर होगा और आप उस कंपनी के 49% शेयर होल्डर होंगे। Dubai ने रिसेंटली कुछ रूल्स चेंज किए हैं, आपको जगहों पे आप विदाउट स्पॉन्सर भी कंपनी ओपन कर सकते हैं, लेकिन वो अक्सर पैकेजेस आते हैं, अगर आपने अवेल कर लिया तो ठीक है, वरना फिर दोबारा से वो चेंज होकर आपको स्पॉन्सर लेना पड़ता है। अब स्पॉन्सर का मतलब क्या है कि जो लोकल इमाराती है, जो जिसको UAE का जो आ, लोकल है, जिसके पास सिटीज़नशिप है, वही आपको स्पॉन्सर कर सकता है। आ, उसके नाम पे आपके नाम को ऐड करके एक एग्रीमेंट बनता है। फिर आप किसी भी फ़िज़िकल जगह पे आपने जो लोकेशन चूज़ की होती है उसका लीज़ एग्रीमेंट बनता है और फिर आप कंपनी ओपन कर सकते हैं। अब इसमें ख़र्चा कितना आएगा? सबसे पहले तो आपका ख़र्चा आ गया कि आपने लोकल जो इमाराती होगा उसको आपने पेमेंट करनी होती है ईयरली बेसिस पे, डिपेंड करता है चार हज़ार से लेकर दस हज़ार बीस हज़ार लोग लेते हैं कि आपकी कंपनी का सेटअप कितना बड़ा है, वो आपको हर साल पे करना है। फिर हम अगर लाइसेंस की बात करें तो एटलीस्ट आपका ट्वेंटी थाउजेंड दरम्स, बीस हज़ार दरम आपका इनिशियली कॉस्टिंग आपकी लग जाती है सिर्फ लाइसेंस के ऊपर। ऑफिस सेटअप की बात करें तो मिनिमम आपको टू हंड्रेड स्क्वायर फुट का ऑफिस लेना ही लेना है, और अगर इसको सबको ऐड किया जाए तो आपकी जो इनिशियली पहले साल की जो आपकी कॉस्ट आएगी वो तकरीबन फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड दरम आती है to open LLC mainland company in the UAE। इसमें मज़े की बात बस ये है कि आपके पास जो वीज़े के कोटे हैं वो ज़्यादा निकल आते हैं। आप एम्प्लॉयज़ को हायर कर सकते हैं, आप अपने वीज़े को यूज़ कर सकते हैं और सेकेंडली कि फ़िज़िकल बिज़नेस आप बैठ के कर सकते हैं, मेन लैंड पे कर सकते हैं, ओपन एरिया में बैठ के कर सकते हैं, आप इंटरनेशनल बिज़नेस भी कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर हमने फ्री जोन की तरफ जाना है तो उसकी क्या रिक्वायरमेंट होगी, उसके क्या बेनिफिट्स हैं। अगर आप बिल्कुल ही आप स्टार्टअप हैं, आपके पास कम इन्वेस्टमेंट है और आप चाहते हैं जी कि किसी आ, आ, आप किसी को स्पॉन्सरशिप में ना लेके आएँ, फ्री जोन में क्या होता है कि फ्री जोन के अंदर आपको हंड्रेड परसेंट ऑनरशिप मिलती है। आपको किसी लोकल इमाराती की ज़रूरत नहीं है। आप जाएंगे, आ, अपना लाइसेंस प्रोसेस करवाएंगे, आपका वीज़ा प्रोसेस होगा और आपको आपकी प्रोसेसिंग हो के आपका सारा कुछ जो है विद इन ट्वेंटी डेज़ आपका कंप्लीट हो जाएगा। Whereas in L L C mainland companies में क्या होता है कि प्रोसेस लंबा होता है। आपको पहले मिनिस्ट्री से अप्रूवल लेनी है, फिर आपको म्यूनसिपैलिटी से अप्रूवल लेनी है, लेबर से अप्रूवल लेनी है, तो प्रोसेस भी लंबा होता है और ख़र्चा भी ज़्यादा होता है। अगर आपके पास लिमिटेड बजट है और आपका काम ऐसा है कि आप कहीं बैठ के भी कर सकते हैं, आपको फिज़िकल ऑफिस की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो फ्री जोन कंपनीज़ जो हैं वो बेस्ट ऑप्शन होती हैं। आ, सबसे मिनिमम जो चीपेस्ट आपको लाइसेंस है प्लस वन वीज़ा वो आपका बीस हज़ार दिरहम में आ जाता है विद वन वीज़ा। ऑब्वियसली आप उसमें वीज़े ऐड कर सकते हैं। फ्री जोन के अंदर सब सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या होता है कि आपको एक फ्री जोन का एरिया लोकेट किया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं dubai की बात करता हूँ, डी एम सी सी है, डाफ्जा है, वहाँ पे आपको एक लोकेशन दी जाएगी, वहाँ पे आप को वर्किंग स्पेस भी यूज़ कर सकते हैं, उनकी फैसिलिटी यूज़ कर सकते हैं। आप उस एरिया से बाहर बैठ के काम नहीं कर सकते। यस, अगर आपने ऑनलाइन काम करना है, ई कॉमर्स काम करना है, फिर तो कोई मसला नहीं है, आपको वर्चुअल एड्रेस मिल जाता है, आप इवन घर बैठ के भी किसी भी लोकेशन में बैठ के ऑनलाइन बिज़नेस कर सकते हैं। सो ऑनलाइन बिज़नेस के लिए वैसे ही आपको ऑफिस की रिक्वायरमेंट नहीं होती। सो अगर आपके पास लिमिटेड बजट है और आपका जो काम है फिज़िकल नहीं है, तो फ्री जोन कंपनीज आपके लिए बेस्ट होती हैं, क्योंकि लेस हैज़ल होता है, कम टाइम पे आपका लाइसेंस भी ओपन हो जाता है, कम टाइम पे आपका वीज़ा भी इशू हो जाता है और आपकी हंड्रेड परसेंट ऑनरशिप होती है। प्लस ये है कि आपके ज़्यादा ख़र्चे नहीं होते। डिपेंड करता है कि आपने कौन सा बिज़नेस करना है। अगर लेट्स से आपने रेस्टोरेंट ओपन करना है, आपने ग्रोसरी शॉप ओपन करनी है, पेट्रोल पंप ओपन करना है, कार वॉश का बिज़नेस ओपन करना है, स्टेशनरी का बिज़नेस ओपन करना है, आपने ऑटोमोटिव्स का स्पेयर पार्ट्स का बिज़नेस ओपन करना है, तो ये सारा फिजिकल बिज़नेस है। इन सब के ऊपर मैं वीडियोस बनाऊंगा, अपकमिंग वीडियोस मेरी आने वाली हैं कि अगर आपने शोरूम ओपन करना है, आपने कार वॉश ओपन करना है, आपने ग्रोसरी ओपन करनी है, कुछ भी आपने ओपन करना है तो क्या रिक्वायरमेंट्स होगी, फिजिकल में केस स्टडीज डिस्कस करूंगा आपके साथ। तो अगर आपने इस तरह का business setup करना है तो आपके पास आपको एल एल सी रिक्वायर्ड होती है, आपको मेन लैंड पे बिज़नेस ओपन करना पड़ता है। अगर आपका बिज़नेस ऐसा है कि आप सर्विसेज बिज़नेस में जा रहे हैं या आपका ऐसा ट्रेडिंग बिज़नेस है, आप जो है इंपोर्ट करते हैं लेकिन आप थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक्स के थ्रू आप कहीं और सामान डिलीवर कर रहे होते हैं जहाँ पे आपको ख़ुद से फिज़िकल प्रेजेंस की ज़रूरत नहीं है, तो आप फ्री जोन में कंपनी ओपन कर सकते हैं। ये नहीं है कि फ्री जोन में आपका ऑफिस नहीं होगा, फ्री जोन के अंदर आपको डेडिकेटेड ऑफिस मिलता है, आपकी ऑफिस स्पेस मिलती है, आपको हर तरह की फैसिलिटी दी जाती है, लेकिन क्या है कि फ़िज़िकली उस फ्री जोन के अंदर रह के आप फिज़िकली बैठ सकते हैं। अगर आपने ओपन लैंड पे जाना है तो आपको LLC mainland company open करनी पड़ती है। I hope इस वीडियो से आपको कुछ फ़ायदा हुआ होगा। अगर आपको किसी भी चीज़ की रिक्वायरमेंट है फ्री जोन कंपनीज़ के अंदर सेटअप कैसे करना है, ख़ासतौर पर ई कॉमर्स बिजनेस का, ट्रेडिंग, जनरल ट्रेडिंग कंपनीज़ कैसे बनानी है फ्री जोन के अंदर, dubai में, अजमान में, शारजा में, रास अल खैमा में, you can contact me. For mainland हम डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन मैं आपको किसी अच्छे एजेंट के साथ कनेक्ट करवा दूंगा अगर आपको एलएलसी ओपन करनी है। अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।